Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. And last class में हम लोगों ने ये पेपर का ऑब्जेक्टिव पार्ट कर लिया था। आज इसका हम सब्जेक्टिव पार्ट यहाँ पर पूरा करेंगे और यदि कोई स्पेशल प्रॉब्लम आपको होती है तो उसको हम डिस्कस करेंगे। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स तक लास्ट क्लास में हमने कर लिया था। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ बताइए, कहीं पर यदि कोई प्रॉब्लम आ रही है किसी को तो बताइए। <clears throat> ओके, सो हाँ, कुछ पूछ रहे हैं श्री, कुछ पूछ रहे हैं आप? ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, tan inverse one by two plus tan inverse one by three is equals to pi by four proof करना है। सो सो सिंपल क्वेश्चन, इसमें क्या कंसेप्ट लगेगा आपके पास? Tan inverse a plus tan inverse b का फॉर्मूला इसमें यूज होगा, ठीक है ना। तो tan inverse a plus tan inverse b का फॉर्मूला किस तरीके से यूज होगा देखिए, यदि इस क्वेश्चन की बात की जाए, हाँ क्या बोल रहे हैं, जोर से बोलिए।
सर आवाज इको हो रही है, डबल आ रही है।
एक सेकेंड, आवाज इको हो रही है। ओके, अब ठीक है?
Yes sir.
हाँ, बताने के लिए धन्यवाद आपका। So tan inverse one by two plus tan inverse one by three equals to अगर पाई बाई फोर प्रूफ करना अपन को, सो सो सिंपल फार्मूला यहाँ पे लगेगा tan inverse x plus tan inverse y. और यहाँ ये फार्मूला लगाते समय आपको एक बात मैं जरूर बता दूं कि इसका प्रोडक्ट आप लोग जरूर चेक करें कि कि x इंटू वाई की वैल्यू वन से कम है कि नहीं है, तभी ये फार्मूला लगेगा tan inverse x plus y upon one minus x y. ये चीज़ जरूर चेक किया करिए कि x इंटू वाई का जो प्रोडक्ट है वो वन से कम है कि नहीं है। जैसे यहाँ पे देखिए x की वैल्यू कितनी है वन बाई टू और y की वैल्यू कितनी है वन बाई थ्री, तो one by two into one by three कितना हुआ वन बाई सिक्स। ओके, तो अब बिल्कुल सही है, तो हम यहाँ पे लगा सकते हैं ये फार्मूला क्योंकि वन बाई सिक्स जो है वो वन से कम है। सो यहाँ पर ये फार्मूला अप्लाई कर दीजिए आप, फार्मूला अप्लाई करते हैं, tan inverse x plus tan inverse y का फार्मूला लगा दीजिए, तो क्या हो जाएगा tan inverse one by two plus one by three upon one minus one by two into one by three. So this will give you tan inverse, okay, one upon two plus one upon three, LCM कितना आएगा सिक्स, यहाँ पर आ जाएगा टू, यहाँ पर आ जाएगा थ्री या थ्री या टू वट एवर, और सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव बाई सिक्स।
तो अब इसके बाद देखिए इसको कैसे हम सॉल्व कर पाएँगे। इसको हम सॉल्व कर पाएँगे टेन इनवर्स, ऊपर भी फाइव बाई सिक्स है और नीचे भी फाइव बाई सिक्स है। फाइव बाई सिक्स से फाइव बाई सिक्स कैंसिल हो गया तो टेन इनवर्स वन बच गया और tan inverse one equals to pi by four. बताइए बच्चों, सभी लोग सेटिस्फाइड हैं आंसर से?
Yes sir.
Okay done.
Yes sir.
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, देखिए कैसे करना है। अगला क्वेश्चन है कि cot inverse x square minus one को सरलतम रूप में लिखिए। मतलब यहाँ पर आपके पास एक टर्म दी गई है cot square x minus one और इसको आपको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखना है। क्या है हमारे सामने क्वेश्चन? क्वेश्चन को क्रॉप करते हैं फिर आगे बढ़ाएँगे। ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है कि cot inverse one upon x square minus one को सरलतम रूप में लिखिए। तो दो चीज़ें यहाँ पर, या तो आपको फॉर्मूला आता हो डायरेक्टली, नहीं तो आपको ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो मैं इजी वाला कंसेप्ट आपको बता रहा हूँ कि ईजीएस्ट कंसेप्ट में ये कैसे होगा। ओके, तो ईजीएस्ट कंसेप्ट में ये है, आप इसको y मान लीजिए। तो y is equals to हो गया cot inverse one upon under root x square minus one, ये आपने ले लिया। अब देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा पुट करिए कि कॉट बन जाए। तो मैं यहाँ पे x की जगह सेक थीटा पुट कर रहा हूँ, x equal to sec theta. Okay, तो सेक थीटा पुट करने पर क्या हो जाएगा मेरे पास, theta is equal to sec inverse x आएगा। So y is equal to cot inverse, यहाँ पे क्या आ जाएगा वन अपॉन, और ये हो जाएगा sec square theta minus one. अब देखिए कोई फॉर्मूला शायद बन जाए। हम जानते हैं कि sec square theta is equals to होता है one plus tan square theta, तो sec square theta minus one कितना हो जाएगा, ये बन जाएगा tan square theta equal to sec square theta minus one. तो y is equal to cot inverse, मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ टेन स्क्वायर थीटा, और y is equal to cot inverse one upon, देखिए कभी भी किसी नंबर का स्क्वायर हटाओ रूट के अंदर से तो आंसर डायरेक्टली प्लस में मत रखो, मॉड में रखो। ये बहुत अच्छी आदत मैं आपको सिखा रहा हूं। तो यहां पे आएगा mod tan theta, okay, mod tan theta. अब ध्यान से देखो भाई, x आपको दिया है पॉजिटिव, x आपको क्या दिया हुआ है पॉजिटिव, तो x positive दिया है तो सेकेंड इनवर्स x भी पॉजिटिव आएगा, तो tan theta भी क्या निकल करके आएगा, पॉजिटिव निकल करके आएगा, मतलब mod tan theta automatically positive निकलेगा। तो y is equal to cot inverse one upon tan theta positive वाला, और हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan theta का उल्टा कॉट इनवर्स का, कॉट थीटा tan theta का उल्टा हो गया कॉट थीटा। ओके, कॉट से कॉट कैंसिल हो चुका है, अब आ गया है थीटा, और थीटा आपके पास क्या था, थीटा था सेक इनवर्स एक्स। तो इस क्वेश्चन का सिंप्लीफाइड फॉर्म क्या है, सेक इनवर्स एक्स। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए अपनी स्क्रीन का, फिर हम आगे बढ़ें।
And say done. अगर आपको पसंद आ गया है, समझ में आ गया है तो डन बोलिए, नहीं तो आगे पूछिए कहीं पर कोई दिक्कत है तो।
Done sir.
Well okay, सो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसके दोनों पार्ट मैंने करा दिए हैं। X और y की वैल्यू ज्ञात करनी है तो भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एक बार आप दोनों समीकरणों को जोड़ दीजिए तो y से y cancel हो जाएगा, टू एक्स बचेगा, टू को उधर ले जाना तो x आ जाएगा और x का मान रख देना तो y आ जाएगा। बोलो बच्चों ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बनेगा कि नहीं बनेगा?
बन जाएगा सर।
ओके, अगला देखिए, a और b दिया गया है और आपको three A minus B find करना है। तो सो सिंपल यार, a के साथ थ्री का मल्टीप्लाई कर दो और b के साथ किसका मल्टीप्लाई कर दो, माइनस वन का, और दोनों को ऐड कर दो, बोलो बन जाएगा?
Yes sir.
Okay done. देखिए अगला, e की पावर x का x के सापेक्ष अवकलन करना है तो क्या है भाई साहब, ये d by d x of e की पावर रूट एक्स है, है ना। तो इसको करना बहुत ही आसान है, पहले इसको t ले लेंगे तो e की पावर t का हो जाएगा d by D T, e की पावर t मतलब e की पावर रूट एक्स हो जाएगा, और फिर रूट एक्स का कितना हो जाएगा one upon two root x. बोलिए बनेगा कि नहीं बनेगा?
Yes sir.
Okay चलिए, log cos x का x के सापेक्ष आपको अवकलन करना है तो भी फिर से क्या करना पड़ेगा, cos x को t ले लीजिए।
Done.
ओके, तो log t का हो जाएगा वन अपॉन cos t, तो वन अपॉन cos x और dt by D x, तो फिर किसका cos x का हो जाएगा कितना, माइनस का sin x, तो आंसर कितना आ जाएगा माइनस टेन एक्स। बताइए कोई दिक्कत क्या कर लेंगे?
Yes sir.
Okay चलिए अगला क्वेश्चन है, दिखाइए कि फलन जो है आर में वर्धमान, आर क्या है इसका डोमेन, जिसको वास्तविक संख्याओं का समुच्चय बोलते हैं।
Yes.
तो वर्धमान फलन के लिए हम क्या चेक करते हैं, एफ डैश एक्स। तो हमने एफ डैश एक्स निकाला, थ्री आ गया, और थ्री क्या है, जीरो से बड़ा, और अगर किसी फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो से बड़ा होता है तो वो क्या होता है, वर्धमान। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वृत्त के क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर इसकी त्रिज्या आर के सापेक्ष ज्ञात कीजिए। आर बराबर सेवन सेंटीमीटर है। To find the rate of change of the area of the circle. So guys we can support the area of the circle pi r square, और हमको किसके सापेक्ष, आर के सापेक्ष, मतलब यहाँ पे हमको निकालना है D A by D R. तो पाई तो कांस्टेंट है, आर स्क्वायर कितना हो जाएगा टू are, और आर की जगह सेवन रख दो तो सात गुणे दो चौदह पाई, तो आंसर कितना होगा इसका चौदह पाई। ऊपर क्षेत्रफल की इकाई कितनी आएगी बच्चों, सेंटीमीटर स्क्वायर, और नीचे त्रिज्या की इकाई सेंटीमीटर, तो आंसर हो गया चौदह पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर centimetre. Done.
Yes sir.
Okay, question number eleven देखिए, हवा के बुलबुले की त्रिज्या एक बटे पाँच सेंटीमीटर पर सेकंड से बढ़ रही है। एक बटे पाँच को आप जीरो पॉइंट टू भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हवा के बुलबुले की बढ़ने की त्रिज्या की दर दी हुई है। ओके, थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर दूं। Okay, now it is fine. तो हवा के बुलबुले की बढ़ने की त्रिज्या मतलब आपको दी गई है D R by D T equal to कितना दिया है, जीरो पॉइंट फाइव। बढ़ रही है तो पॉजिटिव में लो, घट रही है तो निगेटिव में लो, याद रखना। तो वन बाई फाइव को मैंने zero point at what rate the volume of the, sorry Hindi में पढ़ता हूँ, हवा के बुलबुले की त्रिज्या one by five centimetre per second की दर से बढ़ रही है। बुलबुले का आयतन किस दर से बढ़ रहा है जबकि त्रिज्या दो सेंटीमीटर? देखिए आपको बुलबुले का आयतन की रेट निकालनी है, मतलब आपको क्या निकालनी है, आपको निकालनी है D V by D T, किस दर से बढ़ रहा है, है ना। और आपको क्या दिया गया है, आपको दिया गया D R by D T, दिया गया है कितना, zero point two centimetre per second, ये आपको गिवन है। तो सो सिंपल क्वेश्चन, वॉल्यूम कितना होता है गोले का, गोले का वॉल्यूम होता है फोर बाई थ्री पाई त्रिज्या का क्यूब, और इसको हमको क्या करना है, अवकलन करना है समय के साथ। तो ये कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री नियतांक है, पाई नियतांक है, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा D by D T R cube. अब क्या करेंगे, फोर पाई बाई थ्री तो ठीक है, यहाँ पे आएगा D by D R, R का क्यूब और D R by D T. चलो भाई अवकलन कर दिया जाए इसका, four pi by three into कितना हो गया, थ्री आर स्क्वायर, और D R by D T की वैल्यू कितनी दी है, जीरो पॉइंट टू, तो यहाँ पर रख दीजिए जीरो पॉइंट टू, जिसको आप वन अपॉन फाइव भी कर सकते हैं। अब देखिए कह रहा है कि जिस समय त्रिज्या कितनी है भाई साहब, जिस समय त्रिज्या दी है दो सेंटीमीटर, तो सब कुछ सेंटीमीटर में डरने की बात नहीं है। तो four by three, four pi by three into तीन और तीन का स्क्वायर यानी कि नौ और जीरो पॉइंट टू यानी कि वन अपॉन फाइव। चलिए सॉल्व कर दीजिए, तीन से तीन कैंसिल हो गया, चार गुणे नौ छत्तीस पाई बटे पाँच। इकाई क्या होगी, सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
Done sir.
Okay good, कहीं पर कोई प्रॉब्लम हो तो जरूर पूछिए बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये हो गया किसी वृत्त की त्रिज्या 0.2 सेंटीमीटर पर सेकंड की दर से बढ़ रही है। लो तो क्या दे रखा है, त्रिज्या का समय के साथ परिवर्तन दे रखा है 0.2 सेंटीमीटर प्रति सेकंड। अब कह रहा उसके परिधि की वृद्धि की दर निकालिए, मतलब परिधि क्या होती है, P, परिधि यानी टू पाई आर. आपको निकालना है D P by D T. तो सो सिंपल भाई, टू पाई तो कांस्टेंट है और केवल आ जाएगा आर का differentiation D R by D T, और D R by D T आपने दे ही रखा है, कितना है जीरो पॉइंट टू, तो two pi into zero point two हो गया कितना, जीरो पॉइंट फोर पाई। परिधि क्या होगी सेंटीमीटर में, समय क्या होगा सेकेंड में, तो answer zero point four pi centimetre प्रति सेकेंड। डन।
Yes sir.
अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड का सबसे सरल question, sine inverse x plus cos inverse x का डीएक्स सॉल्व भी नहीं करना है, दुनिया जानती है sine inverse x plus cos inverse x की वैल्यू कितनी होती है पाई बाई टू, और पाई बाई टू का इंटीग्रेशन करना है तो पाई बाई टू कॉन्स्टेंट है, डीएक्स का हो जाएगा कितना एक्स प्लस समाकलन नियतांक सी, तो pi by two x plus c आ गया आंसर। अगला question, one minus x root x है तो पहले रूट एक्स का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा एक्स, और फिर रूट एक्स का एक्स के साथ करेंगे तो कितना एक्स रूट एक्स मतलब एक्स की पावर कितना थ्री बाई टू। अब कर लोगे बच्चों कि नहीं कर पाओगे बोलो?
कर लेंगे सर।
ठीक है, चलिए। अब कह रहा है एक रेखा के दिक अनुपात माइनस तीन दो माइनस एक है तो दिक कोज्याएँ ज्ञात कीजिए। तो आपको पता होगा कि दिक अनुपात होते हैं ए बी सी, तो दिक कोज्याएँ होती हैं एल एम एन, और दिक कोज्याओं का फॉर्मूला क्या होता है? A upon under root A square plus B square plus C square. M का होता है B upon under root A square plus B square plus C square, और एन का होता है C upon under root A square plus B square plus C square. तो डायरेक्टली फार्मूला लगाइए, यहाँ पे ए बी सी की जगह आपको वैल्यूज़ दी गई हैं क्वेश्चन में। क्या वैल्यूज़ दी गई हैं? ए बी सी की जगह minus three two minus one, तो ए की जगह माइनस थ्री, इधर माइनस टू और इधर माइनस वन, नीचे तीनों का स्क्वायर, स्क्वायर हमेशा धनात्मक होता है तो तीन का स्क्वायर नौ, नौ और चार तेरह और दो का स्क्वायर एक का स्क्वायर पंद्रह, तो यहाँ भी कितना आएगा रूट पंद्रह और यहाँ भी कितना आएगा रूट पंद्रह। तो आंसर कितना आ गया माइनस तीन बटे रूट पंद्रह एल, माइनस दो बटे रूट पंद्रह हो गया एम, ठीक है, और माइनस एक बटे रूट पंद्रह कितना हो गया एन। तीनों माइनस में थे क्या, चेक कर लें एक बार। नहीं, बीच वाला माइनस में नहीं है तो यहाँ से माइनस हटा दो, जी हाँ, ठीक है ना। क्या थे minus three comma two comma एक, बोलो माइनस एक। समझ में आ गया मित्रों, क्लियर है?
Yes sir.
Okay, चलिए ये हो गया। तीन समकोणिक अक्षों की दिक कोसाइन ज्ञात कीजिए, दिक कोज्या ज्ञात कीजिए। समकोणिक अक्ष, समकोणिक अक्ष क्या होते हैं भाई साहब? समकोणिक अक्ष मतलब एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष। ये देखिए, ये है एक्स अक्ष, ये वाई अक्ष है और ये क्या है, जेड अक्ष है। और हम जानते हैं कि दिक कोज्या क्या होती है, एल बराबर कॉस अल्फा, एम बराबर कॉस बीटा और N equal to cos gamma. तो यहाँ एक्स अक्ष के साथ एक्स अक्ष का कोण कितना है, है ना, एक्स अक्ष का कोण किसके साथ, एक्स अक्ष के साथ। तो एक्स अक्ष के साथ कोण कितना है, जीरो डिग्री। तो एक्स अक्ष के लिए जो बनेगा L equal to cos zero, cos zero यानी कि वन। एक्स अक्ष के लिए एम कितना बनेगा, क्योंकि वाई दिशा के साथ कोण कितना बनेगा 90 डिग्री, तो वन जीरो जीरो। एन कितना हो जाएगा जीरो। तो एक्स अक्ष की दिक् कोज्याएं क्या हो जाएंगी वन जीरो जीरो। वाई अक्ष की दिक् कोज्या क्या हो जाएगी, वाई अक्ष की दिक् कोज्या हो जाएगी जीरो वन जीरो और जेड अक्ष की दिक् कोज्या कितनी हो जाएगी जीरो जीरो वन। तो इस प्रकार से तीनों दिक् कोज्याओं के पेयर हमने लिख लिए हैं one zero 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 one zero and zero zero one. चलिए, तो ये हो गई समकोणिक अक्षों की दिक् कोज्याएं। अगला क्वेश्चन है सदिश ए का सदिश बी की दिशा पर प्रक्षेप। तो प्रक्षेप का सीधा फॉर्मूला, दोनों सदिश का बिंदु गुणन और नीचे जिस पर प्रक्षेप जा रहा है उसका परिमाण, तो ये होता है। तो बिंदु गुणन करते तो आपसे बन ही जाएगा, डायरेक्ट मल्टीप्लाई होता है। एक गुणे एक तो ऊपर एक प्लस दो गुणे तीन तो कितना हो जाएगा छः, और तीन गुणे एक तो कितना हो गया एक, और नीचे बी का मापांक तो अंडर रूट ए वन का स्क्वायर वन, तीन का स्क्वायर नौ और एक का स्क्वायर एक, तो नौ एक दस एक ग्यारह और ऊपर कितना हो गया आठ। तो आंसर प्रक्षेप होगा आठ बटे रूट ग्यारह इकाई।
यस, ये हो गया आपका प्रक्षेप। बोलिए क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
जोर से बोलिए।
Done sir.
Okay good. चलिए दिखाइए कि किसी सदिश का वर्ग उसके परिमाण के वर्ग के बराबर होता है। कह रहा है कि शो करो कि किसी सदिश का वर्ग उसके परिमाण के वर्ग के बराबर होता है, ये शो करना है। तो कैसे करेंगे, चलते हैं। देखिए ए का वर्ग से लेकर के, तो ए का वर्ग बराबर होता है क्या, ए डॉट ए सदिश का वर्ग। अब आप जानते हैं कि दो चीज़ों का बिंदु गुणन mod A mod B cos theta, तो ए का परिमाण मॉड ए, ए का परिमाण मॉड ए और कॉस थीटा खुद का खुद के साथ कोण कितना होता है जीरो, तो कॉस जीरो कितना हो गया वन, और A mod A mod A कितना हो गया मॉड ए का स्क्वायर इंटू वन, आंसर हो गया मॉड ए का स्क्वायर। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम भी है, बहुत काम में आती कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, कि किसी सदिश का वर्ग उसके परिमाण के वर्ग के बराबर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है भैया, आपको यहाँ पर क्षेत्रफल ज्ञात करना है, X square upon four plus X square upon nine. तो बच्चों ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसको थोड़ी सी मैं स्टार्टिंग दे देता हूँ कि कैसे करना है। X square upon four plus X square upon nine, देखिए ये दीर्घवृत्त है, X square upon four plus X square upon nine, oh sorry Y square upon nine equal to one, X square upon four plus Y square upon nine equal to one का आपको दीर्घवृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले देखिए ये क्या है, X square upon A square यानी दो का square plus Y square upon B का स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर इक्वल टू कितना वन। तो ध्यान से देखिए ये जो दीर्घवृत्त है ये वाई की तरफ खींचेगा क्योंकि ये ऊपर की तरफ अंडे टाइप शेप का बनेगा, क्योंकि वाई इसका ज़्यादा है, इसका जो दीर्घ अक्ष है वो तीन है। तो यहाँ से देखिए ये पॉइंट क्या बनेगा तीन, ओके, तो ये पॉइंट बन जाएगा जीरो कॉमा थ्री और ये पॉइंट बन जाएगा zero sorry two comma zero. अब आपको कह रहा है कि इसका आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो कैसे करेंगे इसका क्षेत्रफल, एक बार मैं और बता देता हूं आप लोगों को। तो करना क्या है मित्रों की इसमें आपको एक रैंडम, इसमें आपको एक स्ट्रिप ले लेनी है। देखिए मैं आपको बताता हूं, यहाँ पर आपको एक स्ट्रिप ले लेनी है और ये स्ट्रिप जो है आप इसको यहाँ से लेके यहाँ तक घसीटेंगे, शुरुआत से लेके अंत तक। तो ये किसके ऊपर चलेगी, देखिए इस कर्व के ऊपर, और कहाँ से कहाँ तक चलेगी, जीरो से लेकर के टू तक। तो एरिया इक्वल टू इधर के एरिया का कितने गुना कर दोगे, चार गुना, चार गुना और y d x, d x मतलब x की लिमिट, तो x की लिमिट कहाँ से कहाँ तक चलेगी, जीरो से लेकर के टू तक। अब y का मान निकालना है तो y का मान किससे आएगा, फलन से।
तो y square upon nine equal to one minus x square upon four. So y square equal to हो जाएगा y square upon nine equal to four minus x square upon four. So y square equal to हो गया नाइन अपॉन फोर और फोर माइनस एक्स स्क्वायर, ये हो गया। तो y is equal to under root ले लीजिए तो nine upon four four minus x square, तो नाइन का रूट थ्री आया, फोर का टू आया और रूट के अंदर कितना बचेगा फोर माइनस एक्स स्क्वायर। ये निकल गया है आपका y। इस y को उठा करके यहाँ पर पुट कर दीजिए, ओके, तो आपका एरिया निकलेगा फोर, लिमिट है जीरो से लेकर के two, three upon two under root four minus x square, three upon two constant है बाहर लेकर के। अब बताइए हल कर लेंगे ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, सीधा फॉर्मूला लग जाएगा under root a square minus x square का,
Yes sir. Yes.
ठीक है। तो सिंपल ये इसमें लिमिट पकड़ना होता है कि लिमिट कहाँ से कहाँ, तो आप अगर x में लिमिट ले रहे हैं तो dx लगाइए और x की लिमिट रख दीजिए कहाँ से कहाँ, जीरो से लेके टू तक। और अगर आप y की लिमिट ले रहे होते तो यहाँ पे dy लगाते और y की लिमिट रख देते कहाँ, जीरो से लेके थ्री तक, बस हो गया। और यदि आप यहाँ पर x रख रहे हैं तो यहाँ पर x का फंक्शन आएगा, fx आएगा, और अगर y के अलॉन्ग कर रहे हैं, y के अनुदिश कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, fy आएगा। तो अगर dx है तो fx को पहचानो, और अगर dy लिए हो तो fy को पहचानो, ठीक है ना। इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बिना प्रैक्टिस के हल नहीं कर पाएंगे। एनसीईआरटी में अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिए हैं, इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिए। चलिए अगला सवाल, वक्र y square equal to four x और रेखा x equal to three. हाँ, ऊपर वाले से सरल ये वाला सवाल है, तो मैं कहूँगा एग्जाम में आप जाओ तो ये वाला करो। वक्र y equal to four x and x equal to three, तो थोड़ा सा डायग्राम आना चाहिए। y square equal to four x क्या है भाई, ये परवलय है, ये जा रहा है x अक्ष की दिशा में परवलय, और रेखा क्या है x equal to three, ये रेखा आपको दी है x equal to three. तो आपको क्षेत्रफल निकालना है घिरा हुआ। चलिए तो बहुत ही सिंपल है, देखिए यहाँ पर शुरुआत कहाँ हो रही है x की, जीरो से, और ख़त्म कहाँ हो रही है x की लिमिट थ्री पे। तो बहुत ही सिंपल है, क्या आएगा जीरो से लेकर के थ्री, और जीरो से लेकर थ्री आएगा तो क्या आएगा डी एक्स आएगा, क्योंकि x की लिमिट ली है, और x की लिमिट ली है तो फलन भी क्या आएगा, आएगा एफ एक्स आएगा, और एफ एक्स को हम क्या बोलते हैं y, y equal to f x. तो इसको हम लिख सकते हैं जीरो से लेके थ्री वाई डी एक्स। चलो y का मान निकाल लो, तो y बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से under root four x, four का रूट टू बाहर, और यहाँ पर कितना हो गया टू रूट एक्स, तो इक्वल टू एरिया बराबर जीरो से लेकर के थ्री टू रूट एक्स और क्या डी एक्स। देखिए ये एरिया दो तरफ है, ऊपर भी है और नीचे भी है, तो आपको यहाँ पे दो का गुणा कर दीजिए तो टोटल एरिया आ जाएगा। तो दो बाहर ले लीजिए, दो और दो चार हो गया, और अंदर कितना हो गया जीरो से लेके थ्री, एक्स की power one by two upon कुछ नहीं डी एक्स। अब कर लेंगे इसका समाकलन, बताइए
Yes sir.
बहुत इजी हो गया ना अब, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी बच्चे को, क्लियर है एकदम अच्छे से?
Yes sir.
चलिए अगला सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। अवकल समीकरण भैया इतने को हल करना है, ये आपके सामने अवकल समीकरण है। देखो इसमें क्या होता है, पहले बनाना पड़ता है, इनको पहचानना पड़ता है। अभी ऐसा दे दिया कि आपको कुछ शायद पल्ले ना पड़ रहा हो तो उसको अपन संभालते हैं। देखो जी कैसे संभालेंगे, अरे ऊपर चलो, चलिए तो इसको कैसे संभालते हैं देखिए जी। हम्म, चलिए ओके, तो आइए देखते हैं इसको किस तरीके से संभालेंगे। आपके पास समीकरण जो सामने दिया गया है वो दिया गया है e की पावर x और प्लस e की power minus x into d y minus, तो मैं कहूँगा इसको सबसे पहले इस तरफ लेके जाओ पूरे को, तो ये हो जाएगा e की पावर x और माइनस e की पावर माइनस एक्स और क्या हो गया डी एक्स, और अब बना डालो d y by d x. तो जैसे d y by d x बनाओगे तो डी एक्स तो नीचे आ गया, तो ये क्या हो गया e की पावर x और माइनस ई की पावर माइनस एक्स ये है, और e की पावर x और e की पावर माइनस एक्स ये है। लो भाई dy equal to, पहले अवकलन का निशान मत लगाओ, नहीं आप कंफ्यूज हो जाओगे, समाकलन का निशान। पहले dy is equal to e की पावर x माइनस ई की power minus x upon e की पावर x प्लस ई की power minus x d x. क्या बना लिया हमने, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल, चर प्रतिस्थापन विधि लगाई है। y वाली पार्टी एक तरफ और x वाली पार्टी एक तरफ हो गई है, मतलब ये फॉर्मेट नंबर वन चर प्रतिस्थापन वाला फॉर्मेट है जिसमें x वाला पार्टी अलग और y वाला पार्टी अलग हो जाता है। प्लस सी लगा दीजिए। अब देखिए ध्यान से, नीचे दुकान ऊपर पकवान, नीचे का फलन का डिफरेंशिएशन क्या है ऊपर दिख रहा है, क्योंकि अगर आप नीचे का अवकलन करेंगे e की पावर x का e की पावर x आएगा और e की पावर माइनस एक्स का माइनस ई की पावर x आएगा, मतलब नीचे का फलन का समाकलन अवकलन ऊपर दिख रहा है, तो नीचे वाले को t मान लो, ऊपर वाला dt बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा dy का समाकलन y इक्वल टू लॉग e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स प्लस कितना c, यही आपका आंसर है। कोई दिक्कत? नीचे t है ऊपर dt है। श्री कृष्ण कोई प्रॉब्लम है तो पूछो।
No
Done, very good. चलिए अगला सवाल देखिए, यहाँ पर सैंपल पेपर में तो इन लोगों ने दे रखा है, बट बच्चों ये है कि इस तरीके के सवाल आने नहीं, नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डिफरेंशियल इक्वेशन में से निकाली जा चुकी है, मतलब अवकल समीकरण में से, फिर भी ऐसा कोई डिफिकल्ट नहीं है। देखो मैं समझा देता हूँ आपको इसको कैसे करते हैं।
देखिए कह रहा है कि किसी बैंक में मूलधन की वृद्धि डी पाँच परसेंट की वार्षिक दर से होती है। तो मूलधन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पी। तो दिया है D P by D T, मूलधन में परिवर्तन की दर कितना दिया भाई साहब? पाँच परसेंट। तो D P by D T equal to पाँच बटे सौ, ये है मूलधन में परिवर्तन की दर। ओके, अच्छी बात है जी। अब कह रहा है यदि इस बैंक में एक हजार रुपये जमा किए जाते हैं तो ज्ञात कीजिए कि यह राशि दस वर्ष के बाद कितनी हो जाएगी। मतलब पहले तो इसको हल करो तब ये समझ में आएगा। चलो एक बटे बीस, तो D P by D T equal to एक बटे बीस हो गया। तो D P is equal to one upon twenty D T. समाकलन कर दीजिए दोनों तरफ, दोनों पक्षों का, तो कितना हो गया? डी पी का हो गया P is equals to D T का हो जाएगा टी अपॉन ट्वेंटी प्लस कितना सी। ये आपका सबसे पहला इक्वेशन बन गया। अगर तीन नंबर का क्वेश्चन है तो एक नंबर तो आपको यहाँ तक आके मिल जाएँगे। अब आगे देखिए हो क्या रहा है। आगे कह रहा है कि अगर इस बैंक में एक हज़ार रुपये जमा किए जाते हैं, भाई बैंक में जिस दिन आप पहले दिन गए हो और कैश काउंटर में पैसे रखते हो तो उस समय टी कितना है? जीरो, समय जीरो। जिस समय आपका समय जीरो था तब आपने कितना पैसा जमा कराया था? एक हज़ार रुपये। तो चलिए कंडीशन में पुट करिए कि जब टी बराबर जीरो है तो पी कितना है? एक हज़ार। तो पी बराबर है यहाँ पे एक हज़ार इक्वल टू टी मतलब जीरो अपॉन ट्वेंटी प्लस कितना सी। तो सी का मान कितना आ गया? ये सी का मान आ गया एक हज़ार। चलो तो समीकरण में वापस पुट कर दो तो P बराबर कितना हो गया? T upon twenty plus का C। एक मिनट जी, एक मिनट, पाँच परसेंट वार्षिक दर से है, ठीक है, प्लस सी। हाँ यहाँ पर मिस्टेक हुई है मुझसे, वही मैं चेक कर रहा था, कहीं ना कहीं गलती हुई है। देखिए गलती ये हुई है मुझसे, पहली ही लाइन में गलती हो गई है, और गलती एक बहुत मामूली सी गलती है, आप पहचान गए होंगे। देखिए यहाँ पर कहा है कि कि मूलधन में वृद्धि पाँच परसेंट वार्षिक दर से होती है। तो भैया पाँच परसेंट वार्षिक किसका? पी का ना, उसी पैसे ही का है तो पाँच परसेंट बढ़ेगा। तो यहाँ पे मैंने पी नहीं लगाया था, ये गलती हो गई थी। भाई मूलधन में वृद्धि किसका पाँच परसेंट, जो पैसा लगाए उसी का तो पाँच परसेंट होगा, तो पी का पाँच परसेंट मैंने यहाँ पे पी नहीं लगाया था। तो लियो भाई D P by D T is equal to P into five upon hundred. तो अब ठीक है ये one by twenty, so D P by D T equal to कितना हो गया? P by twenty. अब ये क्वेश्चन पूरा का पूरा, मतलब ऊपर की एक लाइन छोड़ दो बस, तो अब आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल वाला हो चुका है डिफरेंशियल इक्वेशन। अब इसको सॉल्व करो, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखो जी, D P upon P equal to one upon twenty D T, ऐसा कर सकते हो। इंटीग्रेट कर दो दोनों तरफ, समाकलन कर दो, तो डी पी अपॉन पी का कितना हो जाएगा, log p equal to D T का कितना हो जाएगा, t upon twenty plus c. अब आया है बिल्कुल सही नंबर वन, ठीक है ना। अब एक काम करिए, देखिए समय जीरो पे भी एक हज़ार रुपये जमा करा दीजिए। तो भैया जिस समय टी बराबर जीरो था कितना था मूलधन, एक हज़ार, तो लॉग एक हज़ार, ठीक है, लॉग एक हज़ार equal to zero upon twenty plus c. तो लो भाई सी का मान कितना आ गया, सी का मान आ चुका है लॉग का एक हज़ार, ये आ गया सी का मान लॉग का एक हज़ार। वैल्यू पुट कर दो वापस समीकरण में जाके, तो लॉग पी बराबर t upon twenty plus c का मान है लॉग एक हज़ार। ये देखिए किसमें पुट किया, इसमें, क्योंकि सी यहाँ पे अज्ञात था। अब क्या कह रहा है, दस वर्ष बाद यह राशि कितनी हो जाएगी, दस वर्ष बाद। तो भाई साहब दस वर्ष बाद पूछ रहा है, तो t बराबर टेन रख करके आंसर फाइंड कर लो। चलो तो लॉग p बराबर t upon twenty यानी दस बटे बीस है ना, और प्लस कितना हो गया लॉग एक हज़ार। बहुत शानदार, चलिए करते हैं इसको हल। देखो ये जाएगा भाई साहब कितने बार, एक बटे दो बार, और इसको इधर लेकर के आओ तो लॉग p माइनस लॉग का एक हज़ार इक्वल टू कितना बच गया, एक बटे दो, ठीक है ना, मतलब जीरो पॉइंट फाइव। तो लॉग का फॉर्मूला लग दो, लॉग पी बटे one thousand equal to zero point five, one by two को क्या बोलते हैं, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाते हैं, लॉग पी बटे एक हज़ार equal to zero point five आ चुका है, तो लॉग पी अपॉन एक हज़ार equal to zero point five. अब बच्चों मैं आपको लॉग को हटाना सिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ तक तो आप कर लोगे, इसके बाद थोड़ी सी हाई लेवल की चीज़ें लगेंगी। लॉग का बेस क्या है यहाँ पे, ई है, और कभी भी लॉग हटता है तो सामने वाले को पावर में ला देता है। तो यहाँ से लॉग हटेगा तो कितना बचेगा, पी बटे एक हज़ार इक्वल टू सामने वाला पावर में आ जाएगा ई के, तो ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव आ गया। तो एक ट्रिक लिख लो आप लोग अपनी कॉपी में कि कभी भी log of a base x equal to y दिया हो तो x इक्वल टू ए की पावर वाई, थोड़ी प्रैक्टिस कर लो। Log of ten base x equal to five दिया हो तो x इक्वल टू कितना, टेन टू the power five. ऐसी प्रैक्टिस कर लो थोड़ा सा बना बना करके। तो log of e base x equal to अगर जीरो पॉइंट फाइव दिया है तो x इक्वल टू कितना हो गया, ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव। बोलिए क्लियर है?
सर जहाँ से एक हजार आप मान रखे वहाँ से एक बार और बता दीजिए पी का मान।
जहाँ पे हमने एक हज़ार मान रखा वहाँ से दोबारा और बता दें। ठीक है, देखिए फिर से बता देता हूँ। देखिए आपको क्या दिया हुआ है, आपको दिया हुआ था कि लॉ समय जो है, समय जीरो पर वो एक हज़ार रुपये जमा करा है, तो समय टी बराबर जीरो कहाँ है, बैंक में एक हज़ार रुपये जमा कराया ना, तो समय कितना था Zero, जाके जमा कराया।
Yes sir.
Zero upon twenty equal to log एक हज़ार, सी का मान कितना आ गया लॉग एक हज़ार, सी का मान उठा करके कहाँ पे पुट कर दो, यहाँ पे। बोलो इतना क्लियर है?
Yes sir.
तो कितना आ गया बेटा log P equal to T upon twenty plus log one thousand. Done.
Yes sir.
अरे सी का मान रखो ना, क्या कर दिया और।
Yes sir.
हाँ अब इसके बाद भाई साहब देखिए log P equal to T upon twenty plus log एक हज़ार आ चुका है, ये अपना मेन समीकरण बन चुका है जिससे हम सब कुछ ज्ञात कर सकते हैं। अब क्या कह रहा है कि दस वर्ष के बाद, मतलब नया टाइम कितना है दस, तो लॉग पी इक्वल टू दस रख दो, दस बटे बीस कितना हो गया एक बटे दो बराबर लॉग एक हज़ार। लॉग एक हज़ार को इधर लेकर के आओ तो लॉग पी माइनस लॉग एक हज़ार इक्वल टू एक बटे दो, हाँ या ना?
Yes sir.
तो लॉग पी अपॉन एक हज़ार equal to zero point five, yes की no?
Hmm.
Log A minus log B का फॉर्मूला लग गया श्री Krishna.
हाँ yes sir. Yes sir yes sir.
पूछ लिया करो कि सर ये वाला टर्म कैसे आया, तो मैं बता पाऊँगा ना। Log A upon B equal to zero point five हो गया, तो log P upon one thousand equal to zero point five, और बेटा लॉग का बेस यहाँ पे क्या है, ई है, ठीक,
आ, आ गया सर आ गया। Yes sir. Yes sir.
Okay. तो लॉग का बेस यहाँ पे ई है, तो आगे देखो लॉग पी बेस ई पे P upon one thousand equal to zero point five, तो पी अपॉन वन थाउजेंड क्या होगा, ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव, तो P equal to one thousand into E की power zero point five, clear?
Yes sir.
हाँ अब देखो आप कहोगे सर ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव कैसे निकालें, तो don't worry, सवाल में ई की पावर जीरो पॉइंट फाइव की वैल्यू आपको दी होगी, कितनी है वन पॉइंट सिक्स फोर एट, तो one point six four eight value put कर दो, आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया? तीन जीरो हैं इसके, कैंसिल कर दो, एक दो तीन, तीन जीरो कैंसिल, आंसर सोलह सौ अड़तालीस रुपये। डन।
यस।
हाँ ठीक है। हाँ भाई मुकुल समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
Chhatrapal?
Done sir.
Okay very good.
चलिए भाई अगला क्वेश्चन। अब रे, रेखीय प्रोग्रामन तो बना लोगे ना, ड्रॉ कर लेना x plus two y greater than और इक्वल टू टेन, ये बनता है कि नहीं बनता?
Yes sir.
हम्म ठीक है। इसमें क्या करता है, न्यूनतम मान ज्ञात करना है, तो वही बना लेना, तीन लाइनें जाएँगी, एक ऐसी जाएगी, एक ऐसी जाएगी, एक ऐसी जाएगी, कितनी लाइनें, दो ही तो हैं, तो दो लाइनों में देख लेना कि कॉमन एरिया कौन सा है, और जो सिखाया था वैसे कर दीजिएगा इसको। ठीक है मुकुल, बनेगा ना?
Yes sir.
Okay चलिए अगला क्वेश्चन, हालाँकि प्रोबेबिलिटी नहीं आ रहा है फिर भी देख लेते हैं। एक पासे को तीन बार उछाला जाता है तो कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगी? कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। देखिए गुड क्वेश्चन, ये कॉम्पिटिटिव लेवल का क्वेश्चन है, बहुत सरल सवाल है। एक पासे को तीन बार उछाला जाता है तो कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। आपने पासे को कितने बार उछाला है भाई साहब? तीन बार। आपने पासे को तीन बार उछाला है। अगर एक बार उछालते हो, अगर एक बार उछालते हो तो आते हैं आउटकम क्या आते हैं एक बार उछालने पे? वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा और छः आएगा। और इसमें सम संख्या आने की प्रोबेबिलिटी क्या है एक बार में? एक बटे दो। क्यों? क्योंकि सम संख्या आने के कितने केस हैं? दो, चार, छः, मतलब तीन बिंदु, और टोटल कितने बिंदु? छः बिंदु, तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई? दो। मान लो सम संख्या आने का नाम तुमने दे दिया है ई, क्योंकि ई फॉर इवन, मतलब सम संख्या आने की प्रायिकता पी इवन बराबर कितना है? एक बटे दो। तो सम संख्या ना आने की प्रायिकता बराबर कितना होगा? एक बटे दो, क्योंकि अनहोनी बराबर वन माइनस होनी, तो ये भी कितनी हो गई? एक बटे दो। अब क्या कह रहा है कि अगर किसी पासे को तीन बार उछाला जाता है तो बताइए कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता, ठीक है ना, कम से कम एक बार विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता, मतलब आपको निकालना है प्रायिकता कम से कम एक बार विषम संख्या। अब थोड़ा टेक्निकल सोल्यूशन है इसका, सुनो बच्चों। कम से कम एक बार विषम संख्या आए, मैं कहूँगा आप कम से कम एक बार फेल होने की या पास होने की प्रायिकता बताओ, कम से कम एक बार, ठीक है ना, कम से कम एक बार फेल होने की या पास होने की प्रायिकता बताओ। तो आप क्या कहोगे कि सर जो पूरा एक्सपेरिमेंट होता है, जो पूरा प्रयोग होता है, उसकी प्रायिकता होती है वन। अगर मैं एक में से, अगर मैं एक में से पास होने की प्रायिकता माइनस कर दूँ, अगर मैं एक में से हर बार पास होने की प्रायिकता माइनस कर दूँ, तो मेरे पास कम से कम एक बार फेल होने की प्रायिकता आ जाएगी। एक बार फेल होना। बोलो समझ में आया कि नहीं आया ये कंसेप्ट?
सर हर बार थोड़ा समझ में नहीं आया।
भाई हर बार पास होना माइनस करोगे तो कम से कम एक बार फेल होना आ जाएगा। चलो इससे समझ में नहीं आया तो ऐसा समझो, प्रोबेबिलिटी, एक घर में तीन बच्चे हैं, ये नहीं पता कौन है, कम से कम एक लड़की होने की प्रायिकता बराबर वन माइनस सभी लड़के होने की प्रायिकता। बोलो फीलिंग आई कि नहीं आई? अरे सभी लड़के होने के केसेस माइनस कर दोगे तो बाकी जो केसेस बचेंगे वो कम से कम एक लड़की के ही तो होंगे ना।
Yes sir.
चलो नहीं समझ में आया तो एक और अटेम्प्ट देखो भाई। अगर घर में तीन लड़के हैं तो क्या कॉम्बिनेशन हो सकते हैं? Boy boy boy, boy girl boy, girl boy boy, boy boy girl, और बोलो girl girl boy, ठीक है ना, boy boy girl, ये हो चुका,
Girl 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 boy girl boy girl.
Girl boy girl, boy girl girl, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक और होगा गर्ल गर्ल गर्ल। बोलो यस और नो।
Yes sir.
तुम ध्यान से देखो, इस केस को छोड़ करके बाकी सब में कम से कम एक लड़कियाँ घर में हैं। बोलो हाँ या ना।
Yes sir.
और ये पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट है कि नहीं है?
Yes sir.
तो पूरे एक्सपेरिमेंट की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? एक। तो अगर एक में से तीनों लड़के होने की प्रायिकता घटा दोगे तो कम से कम एक लड़की का केस आ जाएगा कि नहीं आएगा?
Yes sir. Clear.
हाँ, तो ये बहुत अच्छी थ्योरम है, इसको नोट कर लो, लिख लो। प्रोबेबिलिटी कम से कम एक, equal to one minus probability कोई नहीं। ये शॉर्ट ट्रिक टाइप का बना लो, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
तो क्या बनेगा यहाँ पर कंसेप्ट? यहाँ पर कंसेप्ट ये बनेगा कि प्रायिकता कम से कम एक पासे पर सम
सभी। Yes sir.
सम बराबर वन माइनस एक सभी पर विषम। बोलो हाँ। अगर एक में से विषम के केसेस हटा दोगे तो सारे सम वाले आ जाएँगे कि नहीं आएँगे?
सर विषम पूछा है क्वेश्चन में।
Yes sir.
क्या हुआ भाई अब?
क्वेश्चन में सर शायद विषम पूछा है।
हाँ एक बार विषम, हाँ तो उल्टा कर दिया गलती से, यहाँ पर विषम कर लो, कम से कम एक पासे पर विषम बराबर सभी पर सम। बोलो ठीक है। अब
Yes sir.
अब तीन पासे हैं तो वन माइनस मतलब पहले पर भी तीनों पर विषम, मतलब पहले पर भी विषम आएगा तो पहले पासे पे विषम आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी? वन बाई टू। बोलो यस। दूसरे पर भी सम आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, तीसरे पर भी सम आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू, तो one minus one by eight answer seven by eight. Clear हुआ कि नहीं हुआ? कहो भाई। कम से कम एक पासे पर विषम बराबर वन माइनस सभी पर सम, और सभी पर सम आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? वन बाई टू, पहले पे भी सम, दूसरे पे भी सम, तीसरे पे भी सम, one by two into one by two into one by two, तो one minus one by eight equal to seven by eight. समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
हम्म
हाँ।
लेकिन सर सभी।
चलो ऊपर वाला थोड़ा डिफिकल्ट है, कॉम्पिटिटिव लेवल का क्वेश्चन है, नीचे वाला सरल है। P six upon eleven, five upon eleven, A union B दिया है, तो पी ए इंटरसेक्शन बी का मान। तो सबसे पहले भैया आपको पता है कि P A upon B equal to होता है P A intersection B upon P B. बेटा ये फॉर्मूला होता है, क्लास में आए होगे तो याद होगा, बहुत डिटेल में पढ़ाया था। P A conditional B equal to होता है P A intersection B upon P B.
Yes sir.
तो आपको सबसे पहले क्या पता है? पी बी तो पता है आपको, बट ए इंटरसेक्शन बी नहीं पता, तो ग्यारहवीं क्लास का फॉर्मूला लगा दो, P A union B Equal to P A plus P B minus का पी ए इंटरसेक्शन बी। तो इसको इस्तेमाल करके सबसे पहले ए इंटरसेक्शन बी निकाल दो। तो पी ए कितना है लो भाई साहब, पी ए इंटरसेक्शन बी आपको निकालना है, तो यूनियन कितना दिया है सात बटे ग्यारह इक्वल टू इधर कितना दिया है ए छः बटे ग्यारह, बी कितना दिया है पाँच बटे ग्यारह और पी ए इंटरसेक्शन बी लापता पता नहीं है, छः और पाँच ग्यारह बटे ग्यारह यानी कि वन, और पी ए इंटरसेक्शन बी को इधर ले जाओ और वन माइनस सात बटे ग्यारह आंसर आ गया चार बटे ग्यारह। बोलो क्लियर?
Yes sir.
हाँ अब देखिए आपको ये निकालना है पी ए अपॉन बी, तो ऊपर पी ए इंटरसेक्शन बी कितना आ चुका है चार बटे ग्यारह, अपॉन में पी बी कितना है पाँच बटे ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह कैंसिल, प्रायिकता कितनी आएगी चार बटे पाँच।
Yes sir.
तो नीचे वाला सवाल बहुत सरल है, इसी को करिए। क्लियर है?
Yes sir.
Okay. अब कह रहा अगला क्वेश्चन जो है सारणिक का गुणधर्म यूज करके, तो ये आपके एग्जाम्पल के दोनों क्वेश्चन हैं, ठीक है ना, <clears throat> ये आपके दोनों उदाहरण के क्वेश्चन हैं। इन दोनों क्वेश्चनों को सारणी का गुणधर्म, ये वाला थोड़ा सरल पड़ेगा आपको, क्योंकि इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको यहाँ पे a plus A minus B minus C है, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, इसमें आप लगाइए R one tends to R one plus R two plus R three, ये वाला ज़्यादा सरल पड़ेगा, तो इस वाले क्वेश्चन को कर लेंगे तो बहुत आसानी से ये हल हो जाएगा। कर लोगे?
Yes sir.
हाँ, तो पहले एनसीईआरटी से देख करके हल कर लो, फिर ना बने तो मुझसे पूछो तो मैं एक बार दोबारा एक्सप्लेन कर दूँ, ठीक है ना। हम्म, चलिए अगला सवाल, फलन x plus one x greater than one x lesser than one पे ये फलन दिया है, x इक्वल टू वन पर सांतत्यता की जांच करिए। तो कुछ नहीं, x इक्वल टू वन पर दाईं सीमा, x इक्वल टू वन पर बाईं सीमा और फलन का मान निकाल लीजिए, तीनों की वैल्यू देख लीजिए। देखते हैं इस क्वेश्चन को हल करा देता हूं मैं, छोटा सा ही है। हम्म, देखिए आपके पास में x इक्वल टू वन पर सांतत्य की जांच करनी है, तो तीन चीज़ें हम देते हैं, एक f ऑफ वन, तो वन पर फलन का मान कितना होगा, वन प्लस वन बोले तो टू, और दूसरा क्या लेते हैं अपन, दाईं सीमा यानी f of one plus h, तो limit H tends to zero, one plus h के लिए कौन सा फंक्शन लगेगा, वन से बड़ा मतलब ये x प्लस वन, ये वाला फंक्शन लगेगा x प्लस वन। तो चलिए लगाते हैं x प्लस वन में, तो x की जगह क्या आएगा, one plus h plus one, तो h की वैल्यू जीरो डाल दो तो कितनी आ गई, टू। और लेस में क्या आ गया देखिए, f of one minus h में आएगा कौन सा, ये वाला फंक्शन, क्योंकि वन से छोटे के लिए ये दिया हुआ है। तो limit h tends to zero, one की जगह वन माइनस एच का स्क्वायर प्लस वन, तो limit h tends to zero, one minus h का स्क्वायर कितना होता है, a square minus two a b plus b square plus one, h की वैल्यू जीरो डाल दो, ठीक है, एच की वैल्यू जीरो डाल दो, सॉरी यहाँ पे एच स्क्वायर आएगा, एच की वैल्यू जीरो डाल दीजिए, तो one minus zero plus zero plus one मतलब कितना आ गया, टू। तो फलन का मान दो, दाईं सीमा भी दो, बाईं सीमा भी दो, इसका मतलब यह फलन x इक्वल टू वन पर सतत है।
शांत।
हाँ बिल्कुल सांतत्य सही है, ये फलन सांतत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। लो भाई, log x की पावर cos x हो, कैसे करेंगे भाई साहब, फलन की पावर फलन log लेकर के करना पड़ेगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, डरावना इसका प्रूफ दिख रहा है, बट आंसर इतना बड़ा दिख रहा है, बट कुछ दिक्कत नहीं है, बहुत ही आसानी से आ जाएगा ये। तो देखिए जी कैसे करेंगे। आपके पास फलन का मान क्या दिया है, y equal to log x की पावर cos x है। तो सबसे पहले log ले लीजिए, तो log y is equal to cos x आगे आ जाएगा और ये बन जाएगा log log x। अब दो फलन बन चुके हैं, ये प्रथम बन चुका है, ये द्वितीय बन चुका है। चलिए अप्लाई करिए डिफरेंशिएशन, तो d by D x यहाँ पे भी लगा दो और d by D x यहाँ पे भी लगा दो, क्या हो जाएगा देखो, one upon y d by d x equal to प्रथम फलन cos x, द्वितीय फलन log log x, तो वन अपॉन log x, पहले log x का होगा, अंदर log का होगा, तो ये log x upon में चला जाएगा, फिर log x का होगा one upon x minus log log x और cos x का क्या होता है, माइनस साइन एक्स। खत्म question, d by d x है।
सर बीच में प्लस होता है ना?
हाँ बोलो बोलो बोलो,
सर बीच में
प्लस होगा ना?
वन
कौन लेफ्ट हो गया था? मुकुल बोल क्यों नहीं रहे हो भाई?
नहीं सर वन अपॉन एक्स के बाद प्लस।
हाँ थैंक यू सो मच, सही बोल रहे हो एकदम। प्रथम गुणे द्वितीय प्लस द्वितीय गुणे प्रथम, बिल्कुल सही बात है। तो d by d x equal to y और यहाँ देखो भाई क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा cos x upon x log x, ये देखो ये बैठा है cos x upon x log x, और माइनस यहाँ आ जाएगा तो माइनस यहाँ आ गया, माइनस साइन एक्स को आगे कर लो अच्छा लगेगा, इंटू लॉग, लॉग के फंक्शन में कौन बैठा है लॉग लॉग एक्स। आगे आंसर y का मान पुट कर दीजिए, तो y का मान क्या है लॉग एक्स की पावर कॉस एक्स। बोलो क्लियर है?
Yes
Yes sir.
Okay ठीक है, डन।
Yes sir.
चलिए सेकंड वाला भी हो गया, बहुत अच्छा। अगला है question number 22, x square log x. भाई सिंपल है यार, आईलेट लगना है इसमें, तो I L A T inverse logarithmic, तो पहला फलन क्या बन जाएगा लॉग एक्स, और दूसरा फलन क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स। लो क्या रूल होता है, प्रथम फलन गुणे द्वितीय फलन का समाकलन x cube by three minus अवकलन समाकलन प्रथम फलन का अवकलन लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स इंटू द्वितीय फलन का समाकलन एक्स क्यूब बाई थ्री का होल समाकलन, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया तो ये हो गया कितना x cube log x by three minus one upon three बाहर आ गया, अंदर क्या बचा हुआ है ध्यान से देखो, तीन पावर कट गई थी तो दो पावर बची हुई है, तो कितना हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री फिर से हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन नाइन और एक्स क्यूब, यही आंसर है, प्लस सी। बोलो बना?
Yes sir.
Yes sir.
Okay चलिए क्वेश्चन नंबर 23 लास्ट क्वेश्चन है, रेखाओं इतने और इतने के बीच की न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। तो देखिए सबसे पहले देखिए न्यूनतम दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, दो रेखाओं के बीच की न्यूनतम दूरी का फॉर्मूला मैंने लिखाया है, x two minus x one, y two minus y one, z two minus Z one बटे A one B one C one और A two B two C two, ठीक है, और होल डिवाइडेड बाई, ये फॉर्मूला बहुत बड़ा फॉर्मूला होता है, whole divided by under root क्या चलता है B one C two minus B two C one का स्क्वायर, ठीक है ना, और प्लस फिर क्या आता है A one C two minus A two C one का स्क्वायर होल स्क्वायर बाहर, और प्लस फिर A one B two minus A two B one का स्क्वायर। ये फार्मूला आप लोग देख लीजिए अपनी N C E R T book निकाल करके, N C E R T book में आपको ये फार्मूला दिया गया है, वहाँ से ये फार्मूला आता है, दो रेखाओं के बीच की दूरी, ठीक है ना। अब आपको मैं बता देता हूँ इसमें x one x two y one y two क्या क्या दिया हुआ है, वो देख लो आप कि x one y one x two y two यहाँ पे क्या क्या है।
देखिए यहाँ पे जो आपके पास रेखाएँ दी गई हैं उनसे आपको x one y one z one पता चल जाएगा। तो पहली रेखा क्या दी गई है, x plus one upon seven, तो उसको क्या लिखोगे, x minus minus one upon seven, y minus minus one upon minus six और z minus minus one upon one. ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुकी है, जिस लाइन रेखा का आपने स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ा है। क्या पढ़ा है, x minus x one upon a one, y minus y one upon b one equal to z minus z one upon c one. तो ये मिल गया आपको a one b one c one और ये मिल गया आपको एक्स वन वाई वन और जेड वन। तो यहाँ पे जो पुट करोगे ना x one y one z one, वो ये है। और अब दूसरी रेखा देखो, दूसरी रेखा आपको क्या दी हुई है, ये दी गई है, ये दूसरी रेखा आपको दी गई है इतनी। तो ध्यान से देखो इस रेखा में x minus x x x minus x upon a, तो एक्स टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे थ्री, वाई टू कितना हो जाएगा फाइव, जेड टू कितना हो जाएगा माइनस सेवन, और a two b two c two क्या है, वन है, ये माइनस टू है और ये वन है। तो बस अब ये फॉर्मूला लगा लीजिए, इसका सारणिक ऊपर हल कर लीजिए और इस तरीके से ये क्लियर हो जाएगा। बोलो क्लियर है, बन जाएगा? क्या बात है, रिप्लाई नहीं आ रहा, नहीं आया क्या समझ में?
यस सर थोड़ा सा स्क्रीन फिर से शो कर दीजिए, पीछे वाली जो अभी समझा
स्क्रीन क्या करूं?
सर जहाँ पर अभी लिख रहे थे वो थोड़ा सा शो कर दीजिए।
अच्छा, जहां लिख रहा था ये, ये लो, यहाँ पे भी लिख रहा था मैं, दो जगह मैंने लिखा है, एक तो पीछे ये लिखा है मैंने फॉर्मूला, उसका मेन ये फॉर्मूला है, इससे निकलता है, और ये फॉर्मूला आपकी बुक में लिखा हुआ है, ठीक है ना। दो रेखाओं के बीच की दूरी, दो असमतलीय रेखाओं के बीच की दूरी। तो एक तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और दूसरा ये है पहचानते कैसे हैं, तो पहचानने के लिए रेखा का समीकरण क्या होता है, x minus x one upon a, y minus y one upon b equal to z minus z one upon c. ये समीकरण से पहचानते हैं अपन इससे, ठीक है,
Yes sir.
Yes sir.
Okay. तो बेटा ये तो ठीक है, ऊपर वाला तो थोड़ा डिफिकल्ट आया है, नीचे वाला क्वेश्चन बहुत सरल है। नीचे वाला क्वेश्चन अपन करते हैं इसको सॉल्व।
नीचे वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, कह रहा दर्शाइए कि रेखा होकर के जाने वाली रेखाएँ, दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखाएँ इन दो बिंदुओं से होकर के जाने वाली रेखाओं पर लंब हैं। लो भाई, तो पहले तो दो बिंदु ये हैं, कौन कौन, वन माइनस वन टू, और दूसरा क्या है थ्री फोर माइनस टू। तो सबसे पहले इसके दिक अनुपात निकाल लो आप। तो दिक अनुपात निकालने के तरीके A one B one C one. तो दिक अनुपात क्या होता है, दो बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा का X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one, मतलब निर्देशांकों का अंतर कर दो। तो तीन में से एक गए दो, चार में एक जुड़ गए तो चार और एक पाँच, क्योंकि माइनस वन था, और माइनस का दो और माइनस का दो, मतलब कितना हो गया माइनस का चार। ये हो गए पहले निर्देशांक A one B one C one. दूसरी रेखा भाई साहब ये दी हुई है, ये दी है दूसरी रेखा। पहला बिंदु क्या है जीरो थ्री टू, और दूसरा बिंदु क्या है तीन पाँच छः। अब इसके दिक अनुपात निकाल लो, इनका नाम क्या दे दो A two B two C two, इसके दिक अनुपात का नाम दे दो A two B two C two. तो ए टू बराबर कितना होगा X two minus X one, तीन में से जीरो गए तो तीन, पाँच में से तीन गए दो, और छः में से दो गए कितना हो गया चार। अब कह रहा कि शो करो कि परपेंडिकुलर है, तो आपको पता है अगर दो रेखाएँ लंबवत होती हैं तो क्या कंडीशन बनती है रेखाओं के लंबवत होने की, A one A two plus B one B two plus C one C two का मान कितना आना चाहिए जीरो। चलो देखते हैं क्या आ रहा है। तो दो गुणे तीन ए वन ए टू, दो गुणे तीन plus B one B two, पाँच गुणे दो और प्लस माइनस चार गुणे चार, मतलब माइनस चार गुणे चार। देखते हैं कितना आता है, दो तीन छः, पाँच और दो दस और माइनस का सोलह, सही में क्या आया जीरो, मतलब ये दोनों रेखाएँ आपस में लंबवत हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं आया?
Yes sir.
हाँ
Yes sir.
Okay. तो इस तरीके से ये अपना क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो गया। इसमें एक और क्वेश्चन था, ये वाला पार्ट, ये भूल गया मैं कराना, इसको भी थोड़ा बता देता हूँ, हिंट कर देता हूँ कैसे करोगे। पिछला वाला नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट तो बिना बोले ले लिया करो, ठीक है छत्रपाल।
Yes sir.
हम्म चलो भाई अगला सवाल देखते हैं। ये देखो जी, sine integration sine three x cos four x दोनों मल्टीप्लाई में है, तो क्या कहा है मैंने कि सबसे पहले मल्टीप्लाई को सम फॉर्म में बदलो, तो दो का गुणा करो दो का भाग करो, पुलिस नहीं पकड़ेगी। Sine three x into cos four x. अब देखो ये फॉर्मूला बन गया तुम्हारे पास, क्या होता है formula? Two sine A cos B का फॉर्मूला होता है sine A plus B plus का sine A minus B. Okay, sine A plus B plus का साइन ए माइनस बी, ये फॉर्मूला आपके पास हुआ करता है। तो कैसे लगा देंगे, देखो यहाँ पे टू साइन थ्री एक्स है एक ही जगह और कॉस फोर एक्स है, बी की जगह फोर एक्स है, तो sine three x plus four x, तीन और चार सात x, sine seven x plus sine three x minus four x कितना हो जाएगा, माइनस एक्स, तीन एक्स में से चार गए, तो ये हो गया साइन का सेवन एक्स और ये हो गया माइनस साइन का एक्स, ठीक है ना। अब चलो इसको पुट कर दो, क्योंकि ये वाली चीज़ अपन ने फाइंड कर ली। क्या है ये वाली चीज़, ये है। अब ले आओ तो वन अपॉन टू इंटीग्रेशन के अंदर sine seven x minus sine का एक्स और डी एक्स। चलो वन अपॉन टू ब्रैकेट बाहर इंटीग्रेशन बांट दो, sine seven x d x minus integration sine x d x. चलो कर दो इंटीग्रेशन वन अपॉन टू। बोलो मुकुल, साइन सेवन एक्स का क्या होता है?
Minus cos seven x upon seven.
Very good बेटा, minus cos seven x upon seven, और ये इसका क्या हो जाएगा माइनस, तो minus minus plus plus c, तो आंसर कितना आ गया, टू का मल्टीप्लाई कर दो तो minus cos seven x upon दो सत्ते चौदह और plus cos x upon two plus c.
Cos.
बोलो clear?
Yes sir.
Okay
Yes sir.
चलिए, तो ये रहा आपका पेपर। ग्रुप में मैंने पेपर भेज दिया था, आप लोग देख लीजिए। और स्टिल अगर आप लोग को कोई प्रॉब्लम हो रही है कहीं पर किसी क्वेश्चन में, तो एक बार सरसरी निगाह से देख लो, जल्दी से देख लो, और कुछ पूछना है तो इसमें पूछ लो मुझसे। सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, केवल एक मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट का और लीनियर प्रोग्रामिंग यानी कि रैखिक प्रोग्रामन का क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करने को घर से बोला है कि भाई उसको कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें समय बेवजह ज़्यादा लग जाएगा, उसको आप लोग कर लीजिए, आपकी प्रैक्टिस बेस्ड क्वेश्चन है वो। और कुछ पूछना हो तो बताइए।
सर खालिस्तान का तीसरा बता दीजिए।
खाली स्थान का तीसरा क्वेश्चन, ठीक है बेटा, वेरी गुड। खाली स्थान का तीसरा क्वेश्चन है कॉस रूट एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलज। भाई सबसे पहले कॉस पे डंडा चलाओ, तो कॉस पे क्या होता है, माइनस साइन और रूट एक्स, फिर रूट एक्स पे डंडा चलाओ तो one upon two root x, डंडा मेथड से हो जाएगा।
नहीं sir तीसरा।
ये चौथा बता दिया मैंने, सॉरी सॉरी सॉरी, पांचवा बताना, तीसरा पूछा आपने है ना।
श्री,
Yes sir.
तीसरा पूछे हो ना,
Yes sir.
मैंने चौथा बता दिया आपको,
Yes sir.
चलो तीसरा बता रहा हूं। चलो देखो तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि A equals to matrix A I J M cross N है, तो A डैश क्या होगा। तो बेटा ये क्या होता है, ये जो A I J M cross N होता है ना, ये मैट्रिक्स का जनरल फॉर्म होता है, व्यापक रूप होता है, व्यापक रूप। कोई भी मैट्रिक्स होती है उसको आप ऐसे लिखते हो कि A I J M cross N, ये मैट्रिक्स के एलिमेंट होते हैं, अवयव होते हैं ए आई जे। तो आपको याद होगा जब किसी का ट्रांसपोर्ट करते हो, ट्रांसपोज करते हो, तो क्या होता है, ए वन टू जो होता है बदल जाता है काय से, ए टू वन से। तो ए आई जे भी काय से बदल जाएगा, ए जे आई से। तो ल्यो ये क्या हो जाएगा, ए जे आई, और ऑर्डर भी मैट्रिक्स का बदल जाता है एन क्रॉस एम। क्यों? अगर कोई आपके पास मैट्रिक्स है, सपोर्ट ये है वन टू थ्री, तो इसका ट्रांसपोज करोगे तो क्या हो जाएगा, वन टू और थ्री। बोलो आता है कि नहीं आता?
Yes sir.
तो इसकी ऑर्डर कितनी है फिलहाल, इसकी ऑर्डर है वन क्रॉस थ्री, और इसकी ऑर्डर कितनी है एक दो तीन कॉलम एक थ्री क्रॉस वन। तो इसका आंसर क्या होगा, आंसर जो आपसे पूछा गया इसका ऑर्डर होगा, आपका जो आंसर बनेगा A I J M cross N का A J I N cross M, पलट दो। डन।
Yes sir.
और कुछ मुकुल, श्री श्रीकांत, छत्रपाल, कोई डाउट है बताओ।
No sir.
No sir.
चलिए, तो आपका होमवर्क है, इस पेपर को आपको लगा करके पीडीएफ बना करके मुझे भेजना है, ठीक है ना।
Yes sir.
एग्जाम के पहले ये पूरा पेपर आप मुझे लगा करके भेजिए, हो सकता है स्कूल ग्रुप में डाल दीजिएगा। चलिए, धन्यवाद बहुत बहुत आपका बहुमूल्य समय देने के लिए। ऐसी क्लास फिर से मिलेंगे, समय आने पर आपको सूचित किया जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद।